गुड मॉर्निंग एवरीवन। प्यारे बच्चों, आज हम क्लास फोर का मैथ्स का चैप्टर नंबर सेकंड शुरू करेंगे। हमने लगभग पहला चैप्टर कंप्लीट कर चुक कर, कर लिया है और आपने उसकी वर्कशीट कर ली होगी। चैप्टर का नाम है लॉन्ग एंड शॉर्ट, कौन ज़्यादा बड़ा है कौन छोटा है। तो लंबाई लेंथ से ही हम किसी का बता सकते हैं कि कौन ज़्यादा बड़ा है कौन छोटा है। तो आप इसमें बताइए कौन बड़ा है कौन छोटा है। तो बेटा नीचे वाली लाइन बड़ी है, ऊपर वाली छोटी है। कैसे बताया आपने? आपके पास एक स्केल होता है, उससे आप इसको मेज़र करेंगे। मान के चलिए फाइव सेंटीमीटर है और स्केल से फिर इसको मेज़र कर, मेजर करेंगे, मान के चलिए सेवन सेंटीमीटर है। तो सेवन सेंटीमीटर बड़ी है इसलिए ये लाइन बड़ी होगी। इतनी बात आप सबकी समझ में आई कि जो कम सेंटीमीटर की है स्केल से मापेंगे, मेज़र करेंगे, स्केल से मेज़र करने के बाद ही हम बता पाएंगे कौन बड़ी है कौन छोटी है। एक बात और याद रखनी है आपको, क्या क्या हम सेंटीमीटर में ही मेज़र करते हैं लेंथ को? नहीं, हम मीटर में भी मेज़र करते हैं। ये चीज़ें आपको याद रखनी है। One metre is equal to hundred centimetre. एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं बच्चे? सौ सेंटीमीटर होते हैं। ऐसे ही अगर मैं पूछ लूँ प्यारे बच्चों, फाइव मीटर में, अब आपको पता है एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, तो पाँच मीटर में कितने हो जाएंगे? Hundred multiply five is equal to five hundred centimetre. One metre is equal to hundred centimetre, five metre is equal to five hundred centimetre. ऐसे ही आप कितने का भी निकाल सकते हैं। मान के चलिए मैं आपको निकलवाऊँ एट मीटर का, तो hundred multiply eight is equal to eight hundred centimetre. तो आपको मीटर से सेंटीमीटर में चेंज करना आ गया। कितना भी दे दे, कितने भी मीटर दे दे, हमको क्या करना है, उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है, तो हमारे पास सेंटीमीटर बनकर तैयार हो जाएंगे। अच्छा, अगली चीज़ आती है क्या, अगर वो आपसे पूछे वन थाउजेंड सेंटीमीटर का कितने मीटर होंगे, आपको पता है हंड्रेड सेंटीमीटर में वन मीटर होते हैं, हंड्रेड सेंटीमीटर में वन मीटर होते हैं, तो वन सेंटीमीटर में क्या होंगे बच्चों, one divide by hundred metre. यहाँ पर ये मल्टीप्लाई में है तो उधर आके डिवाइड में हो जाएगा। इट मीन्स सेंटीमीटर को जब मीटर से चेंज करेंगे तो हंड्रेड से डिवाइड करेंगे। जैसे मैं आपसे पूछूं टू हंड्रेड सेंटीमीटर में कितने मीटर होंगे, तो आप साइड में टू हंड्रेड को हंड्रेड से डिवाइड करेंगे कोसेंट आएगा टू, तो बेटा कितने आ जाएंगे, टू मीटर आ जाएंगे। या आप इसको सिंपल कैंसिल आउट भी कर सकते हैं, या इसको आप सिंपल कैंसिल आउट भी कर सकते हैं। कैसे, 200 centimetre is equal to 200 divide by 100, दो जीरो से दो zero cancel out, it means 2 metre. यहाँ तो सिंपल जीरो से हमने कैंसिल आउट कर दिया, आगे कैसे करेंगे जहाँ पर जीरो नहीं दे के रखेगा, जैसे दो सौ पचहत्तर, टू सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर का मीटर बनाना है हमें, तो 275 डिवाइड बाई 100। आपने सीखा होगा डेसिमल लगाना, अगर ये कैंसिल आउट नहीं हो रहा है, यहाँ तो जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया था, अगर ये कैंसिल आउट नहीं हो रहा है तो जितनी जीरो है पीछे से काउंट करके उतने बाद डेसिमल लगा देंगे। दो जीरो हैं, फाइव सेवन, दो डिजिट काउंट करके हम यहाँ पर डेसिमल लगा देंगे, ये इतने मीटर हो जाएगा। इतनी बात सबकी समझ में आई। एक टर्म होती है हाफ, जिसको हम बोलते हैं आधा, और एक होती है डबल। एक टर्म होती है हाफ, एक टर्म होती है डबल। अगर मैं पूछूं 100 सेंटीमीटर का हाफ क्या होगा, तो आप बता देंगे सर 100 को 2 से डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 50 सेंटीमीटर आ जाएगा। जिन बच्चों को डिवाइड करना नहीं आता वो साइड में कर सकते हैं, जिनको कैंसिल आउट आप सीख लीजिए, टू फाइव ज़ा टेन और एक जीरो, तो 50 आ गया। अगर मैं इसका डबल करवाऊँ तो 100 मल्टीप्लाई 2 इज इक्वल टू, आप इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे 200 आएगा। हाफ करने के लिए 2 से डिवाइड करेंगे, डबल करने के लिए 2 से मल्टीप्लाई करेंगे। इतनी बात सबकी समझ में आई? अरे बोलो हाँ, हाँ आ गई। चलिए अगर आपसे पूछे, एक टर्म और बताता हूँ, डिफरेंस। डिफरेंस बेटा हम बोलते हैं माइनस को, किसको बोलते हैं? अरे बोलो किसको बोलते हैं? माइनस को। डिफरेंस किसको बोलते हैं? माइनस को। जैसे आपसे पूछे 175 सेंटीमीटर एंड 150 सेंटीमीटर का डिफरेंस बताइए। क्या बताइए बच्चों? डिफरेंस। क्या बताइए? डिफरेंस। तो डिफरेंस होता है बड़े में से हम छोटे वाला माइनस कर देते हैं। जो बच्चे ऐसे माइनस नहीं कर सकते वो अपना साइड में ऐसे माइनस कर लेना। Five minus zero five, seven minus five two, और यहाँ जीरो आएगी तो जी आगे की जीरो का कोई मतलब नहीं। तो इसका डिफरेंस कितना आया बच्चों? 25 सेंटीमीटर। कितना आया? 25 सेंटीमीटर। मान के चलिए मैं क्वेश्चन दे दूं कि मेरी हाइट 170 सेंटीमीटर है और आपकी हाइट 120 सेंटीमीटर है, तो इसका डिफरेंस निकालिए। तो आप क्या करेंगे, 170 माइनस 120 बराबर इज इक्वल टू 50 सेंटीमीटर। इतनी बात सबकी समझ में आई। तो लॉन्ग एंड शॉर्ट में आज हमने क्या सीखा, मीटर से सेंटीमीटर में चेंज करना, सेंटीमीटर से मीटर में चेंज करना और कैंसिल आउट करना। हाफ किसे कहते हैं? हाफ बोलते हैं बेटा आधे को, मैं हिंदी में भी लिख दे रहा हूँ। हाफ मतलब होता है आधा, और डबल क्या होता है? दो गुना। डबल क्या होता है? दो गुना। हाफ़ बोलते हैं आधे को, डबल बोलते हैं दो गुने को। तो बच्चे आप आज इतनी ही बात समझिए, आगे की बात हम आगे के वीडियो में करेंगे। Thank you.